Hey guys, welcome and welcome back to my channel. My name is Nilofer and you're watching me on Fat to Fabulous. Hope you all are doing good and great. मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ और आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ five common mistakes, you can say myth और मिसकंसेप्शन जो हमारे weightloss journey में हमने कभी ना कभी की होती है या अभी भी हम कर रहे हैं। तो वो पांच मिस्टेक मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, जिससे कि आप उसको आगे ना करें या वो कंसेप्शन या वो myth आपके अगर दिमाग में है तो वो निकल जाए। फ्रेंड्स, बात कर लेते हैं हमारे फर्स्ट myth की, हमारे फर्स्ट मिसकंसेप्शन की या कह सकते हो मिस्टेक की, जो हमारे दिमाग में हमेशा से रहती है और मेरे दिमाग में भी थी कि more sweating means more weight loss. Means मुझे ऐसा लगता था कि मुझे बहुत ज़्यादा स्वेटिंग होती है। बहुत से लोगों को ना जब वो वर्कआउट करते हैं और वॉक करते हैं तो उन्हें बहुत ज़्यादा स्वेटिंग होती है, और कुछ लोग ऐसे भी हैं जो कितना भी वर्कआउट करें उनको उतना ज़्यादा स्वेटिंग नहीं होती। तो हमें ऐसा लगता है कि अगर हम बहुत ज़्यादा वर्कआउट कर रहे हैं और हमें खूब सारी स्वेटिंग हो रही है तो हमारा जो है वेट लॉस वो ज़्यादा हो रहा है। उस चक्कर में हम क्या करते हैं, जब हम एक्सरसाइज करते हैं तो अपने फैंस वगैरह को बंद रखते हैं, एसी को भी बंद रखते हैं, क्योंकि अगर एसी ऑन रहेगा तो हमारा स्वेटिंग नहीं होगी उतनी, हमारा बॉडी टेम्परेचर है वो उतना हीटअप नहीं होगा, तो इससे क्या होगा कि हमारा वेट लॉस नहीं होगा। ऐसा मैं जब जिम में भी जाती थी तो ऐसा मैं लोगों को देखते हुए सुनती थी और मुझे लगता था नहीं मेरा वेट लॉस हो रहा है क्योंकि मुझे ज़्यादा स्वेटिंग हो रही है। तो इट्स, इट्स अ myth और ऐसा कुछ भी नहीं होता। ये हमारा बॉडी टेम्परेचर है। कुछ लोगों का ज़्यादा जब आप कुछ काम करते हो, कुछ खाते हो या किसी भी तरह से हीटअप होती है बॉडी, तो हमें स्वेटिंग ज़्यादा होती है। फ़ायदा ये हो सकता है स्वेटिंग से कि आपकी स्किन में से टॉक्सिन्स निकल जाते हैं, गंदगी निकलती है, आपकी स्किन क्लियर हो जाती है, कुछ वाटर वेट कम हो सकता है। बट अगर आप वेट लॉस करना चाहते हो, सीरियस फैट लॉस करना चाहते हो, किसी एरिया से आपको आ, मतलब अपना फैट को कम करना है, तो वो डाइट से होता है और एक्सरसाइज से होता है, उससे स्वेटिंग का कोई भी लेना देना नहीं होता। फ्रेंड्स, आते हैं हमारी सेकंड मिस्टेक या myth पर। तो सेकंड मिस्टेक जो है वो, वो मुझसे बहुत ज़्यादा रिलेट करती हूँ मैं, क्योंकि मुझे ऐसा लगता था कि अगर हम जिम में वर्कआउट करते हैं, मशीन्स के थ्रू करते हैं, तो हमारा वेट जल्दी जाता है और ईजिली जाता है। और ऐसा myth, ऐसा मिसकंसेप्शन बहुत सारी लेडीज़, बहुत सारे लोगों के माइंड में रहता है जिनका वेट ज़्यादा है कि अरे वो जिम नहीं जा पा रहे हैं, या वो जिम अगर जाएंगे और अच्छा पे करेंगे और मशीन से और टेक्निक्स के साथ वो अपना वर्कआउट करेंगे तभी वो मीन्स पतले हो सकते हैं, अदरवाइज़ घर में जो वर्कआउट करते हैं उससे उतना इफेक्ट नहीं आता। But it's a myth, it's wrong. अगर आप घर में अच्छे से वर्कआउट करते हो और आपको पता है क्या कब क्या करना है, इट डिपेंड्स कि आप क्या कर रहे हो, आप योगा कर रहे हो, आप कार्डियो कर रहे हो, क्या चीज़ें आप कर रहे हो जिससे आपका इफेक्टिवली वेट लूज़ हो रहा है। अगर आप घर में भी अच्छे से वर्कआउट करते हो, टाइमली करते हो, इवन आप वॉक करते हो तो भी आपका वेट लूज़ होता है। ऐसा नहीं है कि जब आप जिम ही जाओगे तभी होगा। अभी भी ये मिसकंसेप्शन बहुत सारे लोगों के दिमाग में है, बहुत सारी लेडीज़ हैं वो ये सोचती हैं कि वो जिम नहीं जा पा रही हैं इसलिए उनका वेट लूज़ नहीं हो रहा है। ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर आप एक्सरसाइज कर रहे हो, मोर आप ज़्यादा से ज़्यादा अगर आप एक्टिव रह रहे हो अपने घर के कामों में और आप कुछ ऐसा फिज़िकल वर्क कर रहे हो, वो भी आपकी एक एक्सरसाइज की ही तरह है। आप पूरा दिन चलते हो, पूरा दिन आप एक रूम से दूसरे रूम में जा रहे हो, कुछ ना कुछ काम कर रहे हो, कुछ उठा रहे हो, कुछ रख रहे हो, खाना बना रहे हो, हाथ चला रहे हो, तो वो भी आपकी एक तरह से वर्कआउट ही है। उसके अलावा आप वॉक कर रहे हो, साथ ही साथ आप होम वर्कआउट कर रहे हो, मीन्स किसी इंटरनेट के थ्रू देख कर, या फिर आपको योगा आता है, या फिर आप वॉक कर रहे हो, तो वो भी एक इफ़ेक्टिव वर्कआउट है और उससे भी आपका वेट लूज जाए होगा। और ऐसा नहीं है कि जिम नहीं जा रहे हो तो आप एक परफेक्ट बॉडी नहीं पा सकते। हाँ, अगर आप ऑलरेडी अपना वेट लूज़ कर चुके हो और अपनी बॉडी को टोन अप करना है आपको, तो भी आप अपने घर में एक्सरसाइज कर सकते हो। लेकिन अगर आपको फिर भी नीड है मशीन्स की तो आपको जिम आप जा सकते हो। बट मैं तो ये कहूँगी कि आप घर में भी बहुत ही इफेक्टिवली वर्कआउट करके अपना वेट लूज़ कर सकते हो और अपना अच्छा सा फिगर पा सकते हो। फ्रेंड्स, आते हैं अपनी थर्ड मिस्टेक पे। तो थर्ड मिस्टेक जो है वो बहुत ही ज़्यादा कॉमन है और कब सभी ने जो अभी weightloss journey पे है मेरे साथ, उन्होंने भी कभी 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 ना कभी ये मिस्टेक की होगी। और ये मिस्टेक है अपने मील्स को स्किप करने की। बहुत सारी लेडीज़ सोचती हैं कि अरे अभी खाना नहीं खाते हैं या ब्रेकफास्ट नहीं करते, इससे क्या होगा कि हमारी कैलोरीज कम हो जाएंगी, नेक्स्ट मील में हम कुछ ज़्यादा खा लेंगे तो वो कोप अप हो जाएगा या वो एडजस्ट हो जाएगी और हम इस टाइम का मील नहीं खाते हैं जिससे हम अपने कैलोरीज को कम कर सकें। तो ये बिल्कुल रॉन्ग है। आप क्या कर रहे हो, आप कैलोरीज को कम नहीं कर रहे हो, आप अपनी जो भूख को वो बढ़ा रहे हो। एक टाइम पे ऐसा आता है जब आप मॉर्निंग से आप मान लो ब्रेकफास्ट नहीं करते, लंच नहीं करते, लेकिन इवनिंग तक आते आते आपको इतनी भूख और इतनी ज़्यादा अर्ज होती है, इतनी ज़्यादा आपको भूख लगने लगती है कि आप फिर क्या खाते हो, चिप्स, बिस्किट में वॉटेवर जो भी आपको मिलता है वो आप खा लेते हो। और आपके दिमाग में ये होता है कि मैंने सुबह से कुछ नहीं खाया। मतलब आप अपने आप को बहुत ही मतलब अंदर से लगता है कि यार मैंने तो कुछ खाया ही नहीं और मैं ये सब खा सकती हूँ, मैं मोमोज़ भी खा सकती हूँ क्योंकि मैंने सुबह से कोई भी कैलोरीज नहीं ली है। बट it's wrong और it's a myth कि अगर आप कैलोरीज, आप सोच रहे हो कि आप कैलोरीज को कम कर रहे हो तो ऐसा नहीं है, आप अपने मेटाबॉलिज्म को वीक कर रहे हो। जब आप खाना नहीं खाते तो बॉडी को लगता है कि शायद ये स्टार्वेशन का टाइम है और वो क्या करता है, आपके फैट को और स्टोर करने लगता है। इसलिए खाना मस्ट है, स्किप्स मील, मील को स्किप नहीं करना है और ये नहीं सोचना है कि हमें कैलोरीज कम लेनी है तो हम खाना ना खाएं। आपको बैलेंस डाइट लेनी है। जो भी कैलोरीज अगर 1200 कैलोरीज है, 1500 कैलोरीज लेनी है तो आपको उसके अकॉर्डिंग खाना है। अगर आप थ्री टाइम्स खाते हो तो थ्री टाइम्स खाना है, फोर टाइम्स खाते हो तो फोर टाइम खाना है, ठीक है। अपने खाने का जो टाइम शेड्यूल है उसको अच्छे से रखना है। और ये एक myth है कि अगर आप स्किप करोगे मील्स को तो आप जल्दी से पतले हो जाओगे। तो ये जिन लेडीज़ के माइंड में है ना, उनको निकाल देना चाहिए कि आज शाम को बिरयानी खानी है तो सुबह से भूखे रहना है। ऐसा करने से कुछ भी नहीं होगा। जिस पे जितनी कैलोरीज है वो तो आपको ले, ले लोगे ही लोगे। साथ में जब भूखे रहोगे, पूरा दिन स्टार्वेशन करोगे तो बॉडी का मेटाबॉलिज्म भी स्लो होगा और आप ज़्यादा से ज़्यादा खाओगे। तो ये था थर्ड, और ये मिस्टेक नहीं करनी है आगे। फ्रेंड्स, फोर मिस्टेक जो है वो भी बहुत ज़्यादा ही कॉमन है। आजकल हम क्या करते हैं, फैंसी डाइट्स करते हैं और हमें लगता है जो हमारा रोटी दाल चावल या जो हमारा खाना है, इस सब को अगर हम डाइट पे हमें पतला होना है तो इस सबको हमें छोड़ना होगा। लोग क्या करते हैं, उतने खाने को ना खा के आप क्या करते हो, फ्रूट के जूसेस बनाते हो, वो पीते हो, मिल्क शेक्स बनाते हो, मैंगो शेक्स बना के पीते हो कि ये ज़्यादा हेल्दी है और इसको पीने से हमारी कैलोरीज भी कम होगी और खाना पूरी तरह से स्किप कर देते हो। तो फिर वही वाली बात आती है कि आप मेटाबॉलिज्म को वीक कर रहे हो, आपका जो भी बॉडी का नेचर है, जो बॉडी का डाइजेशन सिस्टम है, उन सबको इफ़ेक्ट कर रहे हो। तो ये मिस्टेक बहुत से लोग करते हैं। वो क्या करते हैं, स्ट्रिक्ट डाइट करते हैं। सुबह उन्होंने जूस पी लिया, दिन में फ्रूट्स खा लिए, शाम को रॉ वेजीज खा ली और उनका टारगेट होता है कि सेवन डेज़ में, फाइव डेज़ में हम फाइव के जी लूज़ कर लेंगे, टेन के जी लूज़ कर लेंगे, और वो कर भी लेते हैं, बट उसका कोई भी फ़ायदा नहीं होता। ये मैंने खुद देखा है। आप सेवन डेज़ में अपना सेवन के जीज़ कम कर सकते हो अगर आप हेल्दी वे में करोगे तो दैट्स फाइन, बट इतना पॉसिबल नहीं है कि सेवन डेज़ में टेन के जी। बट अगर आप रॉ डाइट लेते हो और सिर्फ फ्रूट्स जूसेस पे रहते हो और आप किसी तरह कर भी लेते हो तो वो उसका कुछ भी बेनिफिट नहीं है। नेक्स्ट डे अगर आप खाना खाते हो या कोई चीट मील लेते हो तो पूरा का पूरा वेट वापस आ जाता है और बहुत तेज़ी से आता है और फिर वो जाता भी नहीं है, ठीक है। और हमेशा हम ये सोचते हैं, कुछ भी जब हैवी खाते हैं तो हम ये सोच लेते हैं कि चलो अभी ग्रीन टी पी लेते हैं। ग्रीन टी से हम उसको क्या करते हैं, एडजस्ट करने की सोचते हैं कि अभी हमने एक समोसा खाया है तो उसके ऊपर ग्रीन टी पी लेते हैं तो क्या होगा कि आ, मतलब वो कैलोरीज हमारी काउंट नहीं होगी या फिर वो जल्दी से डाइजेस्ट हो जाएगी। तो ऐसा नहीं है। हमारी जो ग्रीन टी है वो सपोर्ट सिस्टम आप कह सकते हो, सपोर्ट्स में आती है। जब आप वेट लूज़ पे हो तो आप ग्रीन टी पीते हो तो वो क्या होता है कि आपका जो मेटाबॉलिज्म को स्ट्रॉन्ग करती है, ज़ीरो कैलोरीज है, आपको कुछ एक ड्रिंक मिल जाता है, साथ ही साथ आपके टॉक्सिन्स को बाहर करती है। बट अगर आप सिर्फ ग्रीन टी पी के ये सोच रहे हो कि आप पतले हो जाओगे और समोसा खाने के बाद ग्रीन टी पी लो तो उसका समोसे का कोई असर नहीं होगा, तो ऐसा नहीं है। आप अगर एक पिज़्ज़ा का पीस भी खाते हो तो आपको फोर्टी फोर मिनट्स तक रन करना है, तभी आप उस कैलोरी को बर्न कर पाते हो। तो समझ गए ना आपको, आपको क्लीन खाना है, हेल्दी खाना है और इस तरह का खाना खा के सिर्फ ग्रीन टी पी के अपने आप को धोखे में रखने वाली बात हो सकती है। तो फ्रेंड्स आते हैं फिफ्थ मिस्टेक पे। तो फिफ्थ मिस्टेक के लिए मैं एक चीज़ बताऊंगी। मुझे एक कमेंट आया था कि दी मैं सारी चीज़ें करती हूँ, बहुत स्ट्रिक्ट डाइट करती हूँ, इवन देन मेरा वेट लूज़ नहीं हो रहा है, थर्टी टू टाइम्स कर रहे हैं वन मंथ में, बट इफ़ेक्टिव नहीं है और कुछ नहीं हो रहा। तो आ, मैं यही कहना चाहूँगी कि यही हमारी मिस्टेक है कि हम बहुत ज़्यादा इम्पल्सिव हैं। हमें लगता है हम सात दिन कुछ करते हैं और हमें रिज़ल्ट नहीं आते, तो हम ये सोच लेते हैं कि इसका ये इफ़ेक्टिव नहीं है, बट हम ये नहीं देखते कि हम कहाँ पे मिस्टेक कर रहे हैं। अगर हम thirty two times chewing formula कर रहे हैं और हमें इफ़ेक्ट नहीं, मतलब कोई रिज़ल्ट नहीं आ रहा है, तो हम कहाँ पे गलती कर रहे हैं ये हम नहीं सोच पाते। ठीक है, तो मैं आज आपको एक चीज़ बताती हूँ कि जब thirty two times chewing formula मैंने भी फर्स्ट टाइम देखा था तो मुझे भी लगा था कि ये तो बहुत अच्छा है, कुछ भी खाओ, गोलगप्पे खाओ, चाट खाओ, सब कुछ खाओ और बस थर्टी टू टाइम्स चू करना है और वेट लूज़ हो जाएगा। तो ऐसा नहीं है। Thirty two times chewing formula इस तरह से है कि आप जैसे पानी को पीते हो ना, वैसे आपको खाने को बिल्कुल अच्छा लिक्विड करके पी खान अंदर ले जाना है, बिल्कुल पानी फॉर्म में बना के ले जाना है और पानी को हमें चबा के खाना है। तो इस तरह से है ये चीज़ जिससे कि हमारे डाइजेशन सिस्टम जो है वो स्ट्रॉन्ग हो, हम जो कुछ भी खाएं वो जल्दी जल्दी डाइजेस्ट हो जाए, हम फैट में कन्वर्ट ना हो। ठीक है, हमारे माइंड को सिग्नल मिल जाए और हम ज़्यादा ना खा पाएँ। इस तरह से कुछ चीज़ें हैं, बट हम उसको क्या सोचते हैं कि अब तो हम कुछ भी खा सकते हैं, हमारे टाइम नहीं है, हमें कोई भी, हम पूरा दिन स्किप मील स्किप कर रहे हैं, नाइट में हम खा रहे हैं तो ज़्यादा खा रहे हैं या अनहेल्दी खा रहे हैं, थर्टी टू टाइम्स च्यू करके खा रहे हैं बट अनहेल्दी खा रहे हैं, प्लेट भर भर के चावल खा रहे हैं। मैंने कुछ ऐसी यूट्यूबर्स को भी देखा जो दिखा रहे हैं कि वो खूब सारे राइस ले रखे हैं उन्होंने, खूब सारे पोटैटोज़ ले रखे हैं, मतलब कार्ब्स ही कार्ब ले कार्ब्स ले सकते एक टाइम में ले रखे हैं, डेली वो कार्ब्स ले रहे हैं भर भर के, और उनका कहना है कि हमारा वेट लूज़ हो रहा है। तो मे बी उनका हो सकता है, बट सब पे सबकी बॉडी ऐसी नहीं होती कि आप इतना सारा कुछ गलत खा रहे हो और आपको लग रहा होगा आप बत्तीस बार खा रहे हैं और हमारा वेट लूज़ हो रहा है। तो ऐसा नहीं होता है। बैलेंस डाइट लेनी है, कार्ब्स भी लेने हैं, कम लेने हैं, दही लेना है, छाछ लेनी है, रोटी लेनी है, बट जैसे उन्होंने जो तरीका बन बताया है वो तो आप फॉलो करो। ठीक है, अगर आप चावल भी खा रहे हो तो कितने खाओगे आप? पूरा पहाड़ बना के प्लेट भर के चावल खाओगे, खूब सारे आलू खाओगे, उसके साथ खूब सारी दाल खाओगे, सैलेड खाओगे, दो चार आइटम और खाओगे, तो कैसे पॉसिबल है? मुझे मैं मुझे नहीं लगता पॉसिबल है। ठीक है, खाना कैसे खाना है, बैलेंस डाइट लेनी है। स्वीकार जी ने जैसे बताया, एक रोटी है उसके कम से कम पंद्रह से बीस टुकड़े करने हैं, इतने छोटे छोटे से आपको बाइट्स बनाने हैं, उस बाइट को बहुत अच्छे से च्यू करना है और तब खाना है। अगर आप एक रोटी को इस तरह से खाते हो ना तो उसके बाद आपको भूख ही नहीं लगती कि आप इतने सारे चावल, इतनी सारी रोटी और इतने सारे थेपले सब इकट्ठा खा लो, ऐसा नहीं होता है। तो इट मीन्स कि आप thirty two times chewing formula सही से नहीं कर रहे हो। ठीक है, तो जो सही फॉर्मूला है वो मैं अपने वीडियोस में बता चुकी हूँ, आप दोबारा मेरे वीडियोस जाके देख सकते हो। और साथ ही साथ थर्टी टू टाइम्स के साथ हमें नाइन थाउजेंड स्टेप वॉक करनी है, अगर एक्सरसाइज कर सकते हो तो एक्सरसाइज भी करनी है, प्लस आपको ग्रीन टी लेनी है, After every meal after half an hour. फिर उसके बाद उस, उसके साथ साथ आपको क्या करना है कि बाहर का पैकेज्ड फूड नहीं खाना है, अनहेल्दी फूड नहीं खाना है। चीट मील कर सकते हो वीक में, हर डाइट में, हर फार्मूला में करते हैं आप चीट मील कर सकते हो, बट चीट मील भी ऐसा ना हो कि आप 32 बार नहीं च्यू कर रहे हो और उसको ऐसे ही खा रहे हो, ठीक है। और बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिनको कुछ प्रॉब्लम होती है, मतलब मान लो आप ये सब कर रहे हो, इवन देन आपका वेट लूज़ नहीं हो रहा है, इट मीन्स कि you have to checkup, means आपको मेडिकल चेकअप की ज़रूरत है। हो सकता है आपको थायराइड की प्रॉब्लम हो रहा हो, हो सकता है कोई और प्रॉब्लम हो रही हो जिससे आपका वेट लूज़ नहीं हो रहा, पीसीओएस हो आपको, जिनको पीसीओडी होती है उनकी डाइट्स भी डिफरेंट होती है और मिल्क्स वगैरह नहीं ले सकते, बहुत सारी चीज़ें हैं, उस पर भी मैं जल्दी वीडियो लाऊंगी। तो जिन लोगों का ऐसा इशू है तो उनको भी इस चीज़ का ख्याल रखना चाहिए, ठीक है। अपना time to time medical test जो है या आपका जो भी मेडिकल का है वो भी कराते रहना चाहिए। तो ये टोटल 5 myth और मिसकंसेप्शन मैंने आपको आज बताए। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye, take care, अल्लाह हाफिज़।